आज के फर्स्ट लेक्चर में हमने प्रूव कर दिया है electrostatic force are conservative force. Second lecture में हम डेरिवेशन करेंगे electric potential due to a point charge. सबसे पहले इसकी डायग्राम देखो। हमने एक पॉइंट ओ कंसीडर किया, पॉइंट ओ पे हमने प्लस क्यू चार्ज को रख दिया। देखो ये प्लस क्यू चार्ज है, पॉजिटिव है, इसलिए जो ये इलेक्ट्रिक फील्ड रिप्रेजेंट करेगा इसकी डायरेक्शन क्या होएगी, आउटवर्ड। इस पॉजिटिव चार्ज के कारण किसी पी पॉइंट पे पोटेंशियल क्रिएट होता है, वो हमने फाइंड करना है। सबसे पहले पोटेंशियल क्या होता है, किसी भी यूनिट पॉजिटिव चार्ज को पॉइंट इन्फिनिटी से किसी गिवन पॉइंट पे लेके आने के लिए जो वर्क डन होता है that is called electrical potential. ठीक है, इसलिए सबसे पहले हम क्या कंसीडर करेंगे, इस लाइन पे टू पॉइंट कंसीडर करेंगे, point A and point B. हम क्या करेंगे, जो प्लस वन कूलम चार्ज है उसको पॉइंट ए पे रख देंगे, तो हमने इस प्लस वन कूलम चार्ज को पॉइंट बी पे लेके आना है, तो ये क्या हो जाएगा, small amount of work done. Then हम इसका इंटीग्रेशन कर देंगे, हमारे पास कंप्लीट वर्क डन हो जाएगा। पी पॉइंट पे हमने पोटेंशियल फाइंड करना है। ओ और पी के बीच में डिस्टेंस हमने आर कंसीडर कर लिया। ओ और ए में जो डिस्टेंस है उसको हमने एक्स कंसीडर कर लिया। ए और बी में जो डिस्टेंस है उसको मैंने डी एक्स कंसीडर कर लिया। अब देखो electrostatic force on unit positive charge is, unit positive charge को मैंने कहाँ रखा है, पॉइंट ए पे। इस सोर्स, सोर्स चार्ज के कारण पॉइंट ए पे जो मैंने यूनिट पॉजिटिव चार्ज रखा है वो इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस करता है, उसकी वैल्यू है E is equal to one point four pi epsilon naught Q upon x square. क्योंकि देखो इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी का क्या फार्मूला होता है, one point four pi epsilon naught Q. Q का मतलब क्या है, जो सोर्स चार्ज है, not test charge, source charge, और distance between test charge and source charge, इन दोनों के बीच में डिस्टेंस एक्स है ना, इसलिए हम यहाँ पे एक्स स्क्वायर कंसीडर करेंगे। इसकी डायरेक्शन आएगी अलोंग ओ ए। ओ ए क्यों आएगी, क्योंकि ये आपस में क्या करेंगे, रिपेल। ओके, नेक्स्ट हम फाइंड करते हैं small amount of work done in moving a unit positive charge from A to B. Work done किसके इक्वल होता है, फोर्स इनटू डिस्टेंस। ठीक है, और इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी का फॉर्मूला होता है force upon test charge. Test charge को मैंने किससे रिप्रेजेंट किया है, प्लस वन से, इसलिए फोर्स किसके इक्वल आ जाएगा, इलेक्ट्रिक फील्ड के। इसलिए हम क्या पुट कर सकते हैं यहाँ पे, फोर्स की जगह पे हम क्या पुट कर सकते हैं, वन ई, ठीक है। इसलिए वर्क डन हमारा किसके इक्वल आ गया? ई डॉट डी एस। अब देखो हम इसको डॉट प्रोडक्ट को ओपन करेंगे। जब हम डॉट प्रोडक्ट को ओपन करते हैं, ठीक है, अगर टू वेक्टर क्वांटिटी के बीच में डॉट होता है उसको हम अगर ओपन करते हैं तो हमारे पास आ जाता है फर्स्ट का मैग्नीट्यूड, सेकंड का magnitude into cos theta and angle between E and D S. देखो बच्चे, जो फर्स्ट लेक्चर में मैंने प्रूफ किया था electrostatic force are conservative force, means it does not depend upon the path. So अगर हमने किसी भी यूनिट पॉजिटिव charge को वन पॉइंट पे से सेकंड पॉइंट पे लेके आना है, हम कोई भी पाथ कंसीडर कर सकते हैं ना, इसलिए हम कौन सा पाथ कंसीडर कर लेंगे? अलोंग द लाइन, ठीक है, अलोंग द लाइन एंगल क्या होएगा? 180। हमने वैसे अपनी मर्जी से कंसीडर कर लिया क्योंकि ये पाथ पे तो डिपेंड करता ही नहीं है। ओके, अब हमें पता है कोस 180 की वैल्यू क्या होती है, माइनस वन। तो हमारे पास आ गया D W minus E D S. ये क्या आ गया हमारे पास? Small work done. Next हम फाइंड करेंगे total work done. Total work done in moving a unit positive charge from infinity to P. किसी भी यूनिट पॉजिटिव charge को इन्फिनिटी से पॉइंट पी तक लेके आने के लिए जो वर्क डन होता है उसको हम बोला है टोटल वर्क डन। इसकी हम लिमिट पुट कर देंगे। लिमिट पुट देखो कैसे करेंगे, जो चार्ज है उसको कहाँ रखा है? इन्फिनिटी पे। कहाँ लेके आना है? एट ए पॉइंट पी पे। पी और ओ में डिस्टेंस क्या है? आर है, इसलिए हम यहाँ पे आर पुट कर देंगे। अब देखो हमने ई की वैल्यू पुट कर दी, क्या थी? One point four pi epsilon naught Q point x square, ठीक है। अब हम यहां तक पहुंच गए। अब देखो भाई, हम का, हम अब इसका इंटीग्रेशन करेंगे। इंटीग्रेशन देखो, इंटीग्रेशन करने का क्या मेथड होता है, जो डी वाली टर्म डी होता है ना, उसके साथ वाली टर्म होती है, उसके विद रिस्पेक्ट टू इंटीग्रेशन करना होता है। बाकी सारी टर्म कांस्टेंट होती है। ये नॉन मेडिकल के बच्चों को तो अच्छी तरह आता होएगा, बट मेडिकल के बच्चों के लिए थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है, वो मैं उनको साथ साथ समझा दूंगी। डी के साथ क्या है? एक्स, इसलिए हमने किसके विद रिस्पेक्ट टू इंटीग्रेशन करना है? एक्स के। बाकी सारी टर्म क्या होगी? कांस्टेंट, क्योंकि हमारा पर्पज है with respect to x integration करना है। तो इस, इसमें से हम minus Q four pi epsilon naught बाहर निकाल लेंगे। इंटीग्रेशन के अंदर रह गया x raised power minus two d x.
रेस्ट पावर माइनस टू क्यों आ रहा है? क्योंकि ये अपोन में टर्म है, ऊपर जाके पावर होगी माइनस में। अब देखो हम इसका इंटीग्रेशन कैसे करेंगे। इंटीग्रेशन करने का क्या मेथड होता है, जो पावर होती है उसमें हम प्लस वन ऐड कर देते हैं। माइनस टू में प्लस वन ऐड करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा माइनस वन, और जो ऊपर वाली पावर होती है वो ही अपोन में आ जाती है। ठीक है, ये माइनस यहाँ पे जो माइनस था प्लस हो गया, ये एक्स रेस्ट पावर माइनस था इसलिए वन पॉइंट एक्स आ गया। अब हम इसमें लिमिट पुट कर देंगे। लिमिट पुट करने का क्या मेथड होता है, upper limit minus lower limit. अब हम इसमें लिमिट पुट कर देंगे। अपर लिमिट हमारे पास आर है, लोअर लिमिट हमारे पास इन्फिनिटी है, इसलिए सबसे पहले हम एक्स की जगह पे आर पुट कर देंगे, फिर हम एक्स की जगह पे इन्फिनिटी पुट कर देंगे। वन पॉइंट इन्फिनिटी क्या होता है, जीरो, इसलिए हमारे पास potential V is equal to किसके आ गया, Q upon four pi epsilon naught R. देखो पोटेंशियल हमारे पास आ गया Q upon four pi epsilon naught R. अगर सोर्स चार्ज पॉजिटिव होएगा तो यहाँ पे पॉजिटिव आएगा, इसलिए पोटेंशियल क्या आएगा, पॉजिटिव। अगर सोर्स चार्ज नेगेटिव होएगा, इस टर्म में नेगेटिव आएगा, तो हमारा पोटेंशियल क्या आएगा, नेगेटिव। देखो बच्चे, ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन रहा है, एग्जाम में मल्टीपल में आ सकता है, इज पोटेंशियल इज पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों पॉसिबल हो सकते हैं, उसका आंसर आएगा यस। अब देखो इसमें और बहुत सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं। Potential is inversely proportional to R, मतलब कि पोटेंशियल डिस्टेंस के इनवर्सली प्रोपोर्शन होता है। आपको एग्जाम में दे दिया जाएगा पोटेंशियल यहाँ पे जो इनवर्सली प्रोपोर्शन होता है, यहाँ पे वैल्यू वन होएगी, टू होएगी या थ्री होएगी, क्या होएगी यहाँ पे वैल्यू वन, मतलब कि आर रेस्ट पावर वन। जैसे इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी में स्क्वायर होता है ना, फोर्स में भी स्क्वायर होता है, पोटेंशियल में क्या होता है वन। ये सारी चीजें आपने ध्यान में रख के चलनी है ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन को सोल्व करने के लिए। ठीक है, वैसे जब मेरी यूनिट कंप्लीट होगी मैं सारा आपको ओवरव्यू दूंगी इस चैप्टर का, फोर्स, इलेक्ट्रिक फील्ड, पोटेंशियल सभी टर्म को रिलेट करके दिखाऊंगी। Okay, have a nice day, thank you.